दोस्त कंपीटर लोजिक पर स्वागत है इस वीडियो में जानेंगे कंपीटर की परिभासा क्या है यानि की कंपीटर क्या है तो चलिए वीडियो को सुरू करते हैं सबसे पहले तक computer की परिचाय करते हैं कौन सा कौन सा पार्स को क्या क्या कहते हैं तो चलिए परिचाय लेते हैं यह हो गया monitor इससे monitor कहते हैं ताकि जो भी computer का अंदर भाग में जो भी CPU में जो भी काम होता है उस काम को आप monitor में display यानि की देख सकते हैं जो कुछ भी computer का अंदर चल रहता है चलता है जो भी data रहेगा उसको आप monitor के जरीए आप देख सकते हैं अगला पार्स है CPU CPU हो गया computer का मुख्या device यानि की CPU के बीना computer अधुरा होता है क्योंकि जो कुछ भी होता है तो CPU का अंदर ही होता है और वो जो भी processing होता है CPU में होता है और जो processing को देखने के लिए monitor होता है तो CPU computer का मुख्या भूमिका निवाता है तो अगले पार्स जानते है keyboard की बोर्ट भी एक मुख्या भूमिका निवाता है क्योंकि keyboard के द्वारा हम input जो data को input कर सकते है जो भी हम data computer में डालना चाहते है तो keyboard के द्वारा हम input कर सकते हैं तो keyboard भी एक मुख्या भूमिका है तो अगले पार्स जानते है mouse mouse का भी अच्छे भूमिका निवाता है क्योंकि mouse भी जो भी object को select करने के लिए या तो उस cursor को mob करने के लिए mouse का जरूरत होते है तो mouse भी बहुत important parts है और printer जो कुछ भी इसको कहते है printer जो कुछ भी computer में आप output निकलना चाहते है तो उसको printer के जरीए output निकल सकते है printer के जरीए आप जो भी data या तो system में जो भी आप काम किया उसको अगर print के जरीए आप निकलना चाहते है तो printer की जरूरत पड़ते हैं तो यह हो गया command जो basic parts इसके अलावा भी और बहुत कुछ parts है computer का तो उसके बारे में details में जानेंगे अभी जानते है computer की परिभासा क्या है असान भासा में कहते है computer एक electronic की यंत्र है और आज हम हर कामों को करने के लिए computer की सहारा लेते हैं यानि की user user से data लेता है यह computer कैसे काम करता है तो इसको अगर असान भासा में कहे तो यह एक user से data को लेता है और इसे हम input कहते हैं और उस data को process करके result अतिजल्द देता है उसे हम output कहते हैं तो computer में मुख्या तीन काम होते हैं ताकि input करना पड़ता है जब भी computer में आप data को या तो information को या to command को बड़ेगा और input करने के बाद input करने के बाद उस आप जो command दिये है या तो जो data आप input किये है उस command को processing होगा यानि कि आप क्या करने के लिए दिया है तो 1 प्लास 1 अगर प्लास करने के लिए यानि कि जोडने के लिए दिया है तो वो क्या करेगा 1 प्लास 1 आप दबाने के बाद वो प्रोसेसिंग करेगा प्रोसेसिंग करने के बाद आपको आउटपूट देगा यानि कि उसका रिजल् उस result को आपको show करेगा तो ये तीन basic काम होता है यानि कि आप पहले तो input करना पड़ेगा data या command उसके बाद उस data या command का processing होगा और उसके बाद आपको result मिलेगा as a output की तरह तो ये computer में ये तीन काम मख्या होते हैं तो computer सब्द Latin सब्दा computer से लिया गया है तो ये भी एक मत्वपुर्णा प्रेशना है या कि computer सब्दा जो computer या Latin सब्दा computer से लिया गया है और जिसका अर्थ है calculation या गनाना करना इसलिए इसे गनाक या संगनाक भी कहते हैं तो computer को गनाक सबसे पहले तो इसे calculation के लिए computer का शुरूवात हुआ था यानि कि calculator के जरिये computer का अभिसकार का अगर हम पीछे मोड के देखेंगे तो एक calculator के दुआरा से ही आभी का computer का अभिसकार हुआ है तो वो calculator से होके होके develop होते होते तो आज का जो main computer बना है यानि की modern computer बना है तो computer का full form क्या है तो यह जानना जरिरी होता है computer का full form हो गया C का मतलब है commonly O का मतलब है operating M का मतलब है machine P का particularly U का used T का technology E का education and R का richards अर्थाथ इसको हम A की line में कहेते commonly operating machine particularly used in technology education research इसका computer का हो गया full form अभी जानते computer का main component यानि की parts of computer computer के क्या-क्या parts होते है hardware होते है तो hardware में hardware और software दो भागवा में main parts को divide किया गया है hardware मतलब जो हम touch कर सकते है जो देख सकते है और छूच सकते है उसको hardware कहते है तो ये hardware parts में क्या-क्या parts को hardware में divide किया है उस hardware में भी अलग-अलग चार भागव में भाग किया गया है input device मतलब input device मिंस जो हम data को input करने के लिए यानि की computer के अंदर command को डालने के लिए जो input करने के लिए insert करने के लिए जो भी device हम use करते है as a, like as a keyboard हो गया keyboard से हम data को input करते है तो keyboard को एक input device कहते है और microphone microphone से हम जो भी आवाज को हम computer में डाल सकते है यानि कि input कर सकते है उसको भी input device में मना दाता है recording device है जो कुछ भी हो जो input करने के लिए data को या command को input करने के लिए जो भी हम लोग device हम use करते है उसे input कहते है और दुसरी हो गया output device और जो result जो computer में जो result जो बनता है जो input होने के बाद processing होने के बाद जो आपको result को output निकलना पड़ता है उसे output device कहते है ताकि जैसे की हो गया printer एक output device याने की जो भी उदर result बनता है उसको output करने के लिए याने की computer से बाहर निकलने के लिए जैसे की प्रिंटर से हम print निकल सकते है जो भी data को और दुसरी हो गया एक speaker speaker से क्या है जो भी voice या sound उसको हम बाहर सुन सकते हैं उससे भी output device कहते हैं तो input और output दो भाग हो गया और तीसरी हो गया processing device processing device में आता है cpu याने की central processing unit cpu का full from हो गया जो processing unit में क्या होगा जो भी आप input किया वाला data जो process होता है उसलिए उसको processing device कहते है याने की cpu और चौथा में हो गया storage device computer में हम लोग जो भी data हम लोग डालते हैं याने की input करते हैं या तो जो भी software अगर जो भी रहेगा तो उसको storage device की जरण पर देता की memory हो गया memory में अलग अलग प्रकार के memory होते हैं कोई hard disk हो गया sddd हो गया floppy disk हो गया memory हो गया chips हो गया है न तो यह सभी हो गया storage device में आते हैं तो जो भी data को store करने के लिए उसमें अलग सा storage device भी होते हैं तो यह थी hardware का parts और अभी जानते हैं हम software के parts जो software क्या क्या होते हैं तो system software और application software यह दो भागों में ही भाग किया है software जो दो parts में भाग किया है तो system software बोलेगा तो जो भी system में software रहता जो भी software डाल के system जो fix बना दिया है तो उसको software system software कहते है और application software, application software हो गया यह extra, जो कि अब application होते हैं, जो अलग-अलग application हम लोग install करते हैं, तो वो हो गया application software, ताकि as a Microsoft, MS Word, PowerPoint, Photoshop, यह सभी हो गया application software, जैसे कि हम WhatsApp, Facebook, यह सभी हो गया application software, यह सभी extra टालना पड़ता है, तो इसे application software कहते हैं, तो यह हो गया software का भाग, अभी जानते हैं, computer की विशे सता ही क्या है, यानि की computer की characteristics, computer की विशे सता, जो computer की कुछ विशे सता है, इस विशे सता के आधर पर computer चलता है, number one होगे high speed, यह computer में काम जो बहुत ही high speed में कर सकते हैं, यह कुछी second में, कुछी पल में, तो इसे बहुत सारा काम एकी साथ कर सकता है, यह high speed बहुत ही तेजगती में इसे काम कर सकते हैं, accuracy यानि कि सठीकता, यह 100% accuracy होते हैं यानि कि सठीक results computer देता है, यह 100% accuracy होते हैं, और storage capacity यानि कि storage capacity बहुत ही ज़्यदा होते हैं computer में, तो अपने हिसाब से इसको storage capacity लगा सकता है, reliability यह विश्वसानेतिया है, और multitasking यह एकी समय में बहुती अनेक कार्जा को कर सकते हैं, एकी समय में अलग-अलग काम को अलग-अलग तरीके से कर सकते हैं, security के चेत्रा में यानि कि सुरक्चा के चेत्रा में यह बहुती सुरक्षित हैं, जो कुछ भी हम अपने हिसाब से हम कर सकते हैं, versatility बीवी दता, इसमें मतलब अनेक को काम को हम अनेक तरीके से इसे कर सकते हैं, diligence यानि के करमटता यानि के निरंतरता यह थकता नहीं है, हम अदमी मनिशत ठक जाते हैं लेकिन computer ठकता नहीं है, यह continuously काम कर सकते हैं, तो इसकी यह आठ इसका बिसेसता है, तो इस वीडियो में इतना है, तो वीडियो को कैसा लगा, अगर वीडियो को अच्छे लगे तो like share और चैनल पर नहीं है, तो subscribe करना भी ना भूले, ताकि computer से related जो भी वीडियो अब तक में पहुंचने पर, क्याओ कर दो अगरे हैं, तो आगरे हैं, तो रहा हैं, तो जो आगरे हैं,